Welcome to the channel pupil teacher. इस वीडियो में कवर करेंगे ctet एनालिसिस के लिए यहाँ पर ईवीएस के पार्ट को। तो ये जो ईवीएस का पार्ट होगा, Environmental Studies का पार्ट, ये हमारा ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर को पेपर हुआ था 2014 में। उस पेपर से यहाँ पर हम एनालिसिस करेंगे। इस तरह से आपका क्वेश्चन पेपर आया था 2014 में। तो इसमें हम पर्यावरण यानी कि Environmental Studies के पार्ट को कवर करेंगे ईवीएस के। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट होता है 61 क्वेश्चन से, जिसमें आपका क्वेश्चन किया जा रहा है कि खेल जो हम खेलते हैं ये एक प्रकरण है यानी कि टॉपिक है। शिक्षण में शिक्षार्थियों को अधिकतम भागीदारिता के लिए निम्न में से कौन सी शिक्षण युक्ति अधिक प्रभावी होगी? तो यहाँ पर टीचर जो है बच्चों को एक टॉपिक पढ़ा रही हैं जिसका नाम है खेल जो हम खेलते हैं। इसके लिए सबसे अच्छा मेथड क्या होगा बच्चों को पढ़ाने का, इसको पढ़ाने का सबसे अच्छा मेथड क्या होगा? तो यहाँ पर फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट जो है आंसर आ जाता है, फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर कि विभिन्न खेलों के खेल कार्ड को बनाएँगे और उन्हें शिक्षार्थियों को दिखाएँगे। तो खेल कार्ड को बनाना तब शिक्षार्थियों को दिखाना, मतलब कि इसमें जो है बच्चे एक्टिवली इन्वॉल्व नहीं होंगे। तो ये ऑप्शन तो हमारा इसके लिए गलत हो जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि शिक्षार्थियों को भीतर और बाहर खेलने जाने वाले विभिन्न खेलों के नाम याद कराने के लिए कहना। तो नाम याद कराएँगे तभी बच्चों के लिए इसमें कोई ये मतलब हम उनको रोट लर्निंग करा रहे हैं, हमने जो है रटाफिकेशन करा दिया, नाम याद कर लिया बच्चों ने। नेक्स्ट है यहाँ पर कि शिक्षार्थियों को टेलीविज़न के पर खेल संबंधी कार्यक्रमों को दिखाएँगे, टेलीविज़न पर दिखाएँगे तो ये टीचिंग एड्स है यहाँ पर, लेकिन बच्चे को हमें एक्टिवली इन्वॉल्व करना है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है कि शिक्षार्थियों को खेल के मैदान में ले जाएँगे। तो जब हम बच्चों को जो है ग्राउंड में ले जाते हैं, खेल के मैदान पे ले जाते हैं, तो वहाँ पर बच्चों को हम अलग-अलग तरह के खेल सिखा सकते हैं, खेल खेलने को देंगे। जब हम खेल खेलने को देंगे तो ये जो प्रकरण होगा हमारा वो बेस्ट टीच करने का मेथड है हमारा। तो डी ऑप्शन सबसे करेक्ट हो जाता है इस प्रकरण को पढ़ाने के लिए कि हम बच्चों को खेल के मैदान में ले, ले जाएँगे और वहाँ अलग-अलग तरीके के खेल खिलाएँगे। डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है 62 नंबर पे। तो क्लास थर्ड के शिक्षार्थियों को हमारे दोस्त पक्षी, ये एक प्रकरण है, हमारे दोस्त पक्षी पढ़ाते समय नलिनी नीचे दिए गए पद्धतियों का प्रयोग करती है। तो ये था सारे मेथड जो है टीचर के द्वारा यूज़ किए जाते हैं। फर्स्ट मेथड यहाँ पे आता है कि पक्षियों पर आधारित वृत्त वृत्त चित्र दिखाए जाते हैं, मतलब कि डायग्राम बच्चों को दिखाए जा रहे हैं यहाँ पे। सेकेंड मेथड यूज़ किया जा रहा है कि विभिन्न पक्षियों की तस्वीरों वाले चार्ट का प्रयोग करना और संक्षेप में उनका वर्णन करना। पहले टीचर यहाँ पे चार्ट दिखाती हैं, फिर उसके बाद उसको एक्सप्लेन करती हैं। तो ये सेकेंड मेथड हो गया। फिर थर्ड मेथड है यहाँ पर कि शिक्षार्थियों को नज़दीक के पार्कों में ले जाकर वो ले जाती हैं और उसके साथ साथ उनसे पक्षियों को ध्यान से देखने के लिए कहती हैं। तो बच्चे को यहाँ पर पार्क में ले जाया जा रहा है, पार्क दिखाया जा रहा है, वहाँ पर उनसे कहा जा रहा है कि वो पक्षियों को जो है ध्यानपूर्वक देखें। तो इस तरह से नलिनी यहाँ पर जो टीचर हैं उनका ये जो प्रयोजन है सिखाने के लिए बच्चों को, वो विभिन्न उपागमों का प्रयोग कर रही हैं। तो आपने देखा कि यहाँ पर बच्चों को वृत्त चित्र भी उन्होंने दिखाया, चार्ट भी दिखाया, चार्ट को वर्णन भी किया है, संक्षेप में उसको बताया है। साथ ही साथ वो फील्ड ट्रिप पर भी ले जा रही हैं, पार्क में ले जाकर बच्चों को तब जो है पक्षियों को देखने के लिए कह रही हैं। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन बेस्ट सूट होगा इसके लिए कि वो जो है टीचर यहाँ पे बहुबुद्धि वाले शिक्षार्थियों को विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा कर रही हैं। मतलब बच्चे की हर एक नीड को यहाँ पर फुलफिल किया जा रहा है, चाहे वो लोअर लेवल चाइल्ड हो, चाहे वो गिफ्टेड चाइल्ड हो। तो यहाँ पर बहुबुद्धि जो मल्टी टास्किंग बस मल्टी इंटेलिजेंस जो होता है बच्चों का, वो हर एक इंटेलिजेंस को ध्यान में रखकर हर एक मेथड से जो है बच्चों को ये प्रकरण पढ़ा रही हैं। तो ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है वृक्ष संरक्षण यानी कि ट्री कंजर्वेशन के बारे में अगर शिक्षिका यहाँ पर बता रही हैं शिक्षार्थियों को, तो वो शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए गुंजन निम्नलिखित क्रियाकलापों का आयोजन करती हैं। तो यहाँ पर आपकी टीचर हैं गुंजन, वो जो है वृक्ष संरक्षण के बारे में पढ़ाने के लिए सबसे पहला प्रकरण यूज़ करती हैं। यहाँ पर प्रत्येक शिक्षार्थी को इस बात के लिए प्रोत्साहित करती हैं कि वे एक एक वृक्ष अपनाएँ और उसकी जो है देखभाल करें। तो यहाँ पर टीचर के द्वारा कहा गया बच्चों से कि आप एक एक वृक्ष लगाइए अपने घर में और उसकी पूरी तरह से देखभाल करिए। दूसरी बात उन्होंने बताई कि वृक्ष संरक्षण पर, वन संरक्षण पर उन्होंने वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन किया। तो यहाँ पर बच्चों के द्वारा, बच्चों से जो है उन्होंने डिबेट कराया है। तो ये कंपटीशन जो है उन्होंने कराया। डिबेट का मतलब हो जाता है बच्चे इसमें पक्ष और विपक्ष दोनों में ही बोलेंगे। एक ग्रुप होगा जो पक्ष में बोलेगा और दूसरा ग्रुप होगा जो विपक्ष में बोलेगा। नेक्स्ट यहाँ पे उपागम बताया गया कि वृक्षों पर आधारित पोस्टर निर्माण, पोस्ट निर्माण संबंधी प्रतियोगिता यानी कि पोस्टर कंपटीशन भी बच्चों से कराएँगे, जिसमें बच्चे जो है चार्ट बनाकर लाएँगे अलग अलग तरह के जो है वन संरक्षण को दिखाते हुए। और उसके बाद फोर्थ उपागम जो है टीचर के द्वारा यूज़ किया गया कि शिक्षार्थियों को कटी लकड़ियों के भंडार दिखाना। कटी लकड़ी के जो भंडार दिखा रहे हैं हम, ये वन संरक्षण को नहीं दिखाता है। तो यहाँ पर जो फोर्थ ऑप्शन है वो उसको फॉलो नहीं करेगा। इसमें आपसे ये पूछा जा रहा है कि कौन सी गतिविधि सबसे कम प्रभावी होगी। तो सबसे कम प्रभावी फोर्थ वाली है, क्योंकि इसमें जो है हम बच्चों को वन संरक्षण के बारे में पढ़ा रहे थे, लेकिन हम लकड़ियों के जब कटे भंडार दिखाते हैं तो वो संरक्षण की जो है अवधारणा को फॉलो नहीं करेगा। जबकि वन लगाना मतलब कि एक जो है वृक्ष लगाना, उसकी देखभाल करना सही है, डिबेट कराना सही है, क्योंकि बच्चा इसमें वन संरक्षण के पक्ष और विपक्ष दोनों में ही बोलता है। पोस्टर कंपटीशन कराना ये भी सही हो जाता है, लेकिन जब लकड़ियों के भंडार दिखाते हैं तो ये जो है कम प्रभावी माना जाएगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आंचल अपनी कक्षा फिफ्थ में, आंचल जो है यहाँ पे शिक्षिका है जो क्लास फिफ्थ में पर्यावरण अध्ययन की कक्षा में अक्सर गहन जांच पड़ताल वाले तथा कल्पना परक प्रश्न पूछती है। तो आंचल हमेशा ऐसे प्रश्न पूछती है जो क्रिटिकल थिंकिंग पे बेस्ड होते हैं, जो बच्चे को ब्रेन स्टॉर्म करते हैं। तो उसके द्वारा इस प्रकार के प्रश्न करने का उद्देश्य क्या होता है? तो उद्देश्य जाहिर सी बात है, जब बच्चे से ऐसे क्वेश्चंस किए जा रहे हैं तो उसमें बच्चे का चिंतन कौशल देखा जाएगा, चिंतन कौशल को विकसित किया जाएगा, उसको बढ़ावा दिया जाएगा। तो यहाँ पे बच्चे की थिंकिंग स्किल्स को जो है इम्प्रूव किया जाता है। यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्लास फिफ्थ में, क्लास फिफ्थ के शिक्षार्थियों को यदि हम समाप्त हो जाएं, हो जाएं, यदि यह समाप्त हो जाए, ये प्रकरण पढ़ाया जा रहा है, तो आपके प्रकरण का नाम है यहाँ पर यदि यह समाप्त हो जाए। इसको पढ़ाने के बाद शीतल प्रकरण के बारे में शिक्षार्थियों को समझाती हैं। तो शीतल यहाँ पे शिक्षिका हैं जो इस जो है टॉपिक को बच्चों को समझाती हैं। शिक्षार्थियों की समझ के स्तर के बराबर जानने के लिए एक परीक्षण प्रशासित करती हैं। तो यहाँ पर एक टेस्ट किया जाता है बच्चों के लेवल को देखने के लिए। उसे यह जानकार जानकारी जानकर आश्चर्य होता है। तो मतलब यहाँ पे टीचर को ये जानकर जो है आश्चर्य होता है कि एक बड़ी संख्या में शिक्षार्थी संबंधित अवधारणा को नहीं समझ पाए हैं। जो जो टेस्ट जो है टीचर के द्वारा यहाँ पर लिया गया है, उसमें टीचर ने ये देखा कि इस प्रकरण को बच्चे अक्सर जो है नहीं समझ पाए हैं। तो वो बहुत आश्चर्य हो जाती है इस बात को लेकर कि इस अवधारणा को बच्चे नहीं समझ पाए हैं। इसका कारण क्या हो सकता है, उस पॉइंट को हमको बताना है। फर्स्ट कारण यहाँ पे बताया जा रहा है कि शिक्षार्थियों के संज्ञानात्मक स्तर का अच्छा ना होना। भी है यहाँ पर कि यह प्रकरण पाठ्य पुस्तक में शामिल किए जाने के योग्य नहीं था, या फिर सी है यहाँ पर कि शिक्षार्थियों को यह प्रकरण रोचक नहीं लगा, या डी है यहाँ पर कि उसने प्रकरण को पढ़ाते समय सही पद्धति का प्रयोग नहीं किया था। तो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है डी ऑप्शन यहाँ पर कि अगर कोई टॉपिक जो है बच्चों को नहीं समझ में आ रहा है, इसका मतलब है कि टीचर ने जो मेथड यूज़ किया है वो मेथड यहाँ पे रॉन्ग है, वो मेथड यहाँ पे सुटेबल नहीं हो जाता है इस प्रकरण को लेकर। तो डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है सिक्सटी सिक्स नंबर पे, जिसमें पूछा जा रहा है कि क्लास फिफ्थ में पर्यावरण अध्ययन यानी कि ईवीएस को पाठ्य पुस्तक के एक पार्ट पार्ट दिया गया है यहाँ पर सर्वेक्षण और लेखन, सर्वे और रिपोर्ट के बारे में पर एक भाग का मुख्य उद्देश्य है। सर्वे और रिपोर्ट अगर कर रहे हैं, पाठ्यपुस्तक का ये जो पाठ है उसको पढ़ाने का उद्देश्य क्या होगा। सबसे पहला पॉइंट आ जाता है यहाँ पर कि शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना कि वे चीज़ों को खोजें और सीखें। तो यही बेस्ट आंसर हो जाता है यहाँ पर, जिसमें हम बच्चे को अवसर देंगे। यानी कि अगर हम बच्चे को ये मौका दे रहे हैं कि वो खुद जो है उस चीज़ में इन्वॉल्व हो सके, खुद उसकी जो है एक्सपेरिमेंट कर सके, निर्माण कर सके, तो वो सबसे बेस्ट आंसर होता है यहाँ पर कि बच्चा खुद जो है इसमें इन्वॉल्व होगा, उसको हम ये अवसर दे रहे हैं, ये चीज़ें जो है उपलब्ध कराएंगे कि वो सर्वे कर सके और उस पर रिपोर्ट तैयार कर सके। तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर ईवीएस के संक्षेपण डैश अर्थ है। संक्षेप में जो है ईवीएस का अर्थ हो जाता है Environmental Studies से। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है क्योंकि हम इसमें पर्यावरण का ही अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है 68 नंबर पे, भारत के मानचित्र में दिल्ली की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल क्रमशः स्थित है। दिल्ली के दिल्ली के किस जो है दिशा में स्थित है ये आपको बताना है। दिल्ली से हम अगर देखेंगे तो शिमला और भोपाल किस दिशा में स्थित हैं। तो आप यहाँ पे देखिए ये मैप है इंडिया का, जिसमें आप शिमला देखिए, शिमला हिमाचल प्रदेश की राजधानी यहाँ पर स्थित है, यानी कि ये नॉर्थ में स्थित है, उत्तर में। और उसके साथ साथ ये भोपाल यानी कि मध्य प्रदेश की राजधानी, तो ये जो है स्थित है यहाँ पर। नीचे आप जाएंगे तो ये दक्षिण का पार्ट हो जाता है, तो ये साउथ में स्थित है। इस तरह से अगर हम दिल्ली यहाँ पर है, दिल्ली से देखेंगे तो ये नॉर्थ में स्थित है और ये जो है साउथ में स्थित है। तो यहाँ पर नॉर्थ और साउथ हमारा करेक्ट आंसर हो, जो कि ऑप्शन नंबर बी हो जाता है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? तो कौन सा उद्देश्य नहीं है ईवीएस को पढ़ाने के लिए प्राइमरी लेवल पे? फर्स्ट आ जाता है यहाँ पर कि शिक्षक कक्षा कक्ष में कड़े अनुशासन को सुनिश्चित करे, यानी कि जो डिसिप्लिन है वो बहुत टाइट होना चाहिए। तो ये यहाँ पर रॉन्ग ऑप्शन हो जाता है, A option. Then B option आ जाता है कि बच्चों को प्रश्न पूछने के लिए अव-, अवश्य अभिप्रेरित करें, मतलब कि बच्चे को मोटिवेट किया जाना चाहिए। तो मोटिवेट करना चाहिए बच्चे को कि ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रश्न पूछे। ये तो जो है ईवीएस के लिए सही हो जाता है। ईवीएस क्या इवन सारे ही सब्जेक्ट के लिए ये अच्छी जो है शिक्षण का उद्देश्य है। फिर सी ऑप्शन यहाँ पे हो जाता है कि बच्चों को अपने निकटतम परिवेश में परिवेश से परिचय प्राप्त करने के लिए अवश्य अभिप्रेरित करना चाहिए। मतलब बच्चे को हमें मोटिवेट करना चाहिए कि उसका जो एनवायरनमेंट है, आसपास का जो एनवायरनमेंट है, उससे बच्चा फैमिलियर हो जाए। डी ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है कि कक्षा कक्ष में, क्लासरूम में जो है होने वाले अधिगम को विद्यालय के बाहर की दुनिया से जोड़ना चाहिए। तो ये भी बिल्कुल करेक्ट हो जाता है यहाँ पर कि जो भी हम क्लासरूम में पढ़ा रहे हैं उस लर्निंग को हमें जो है इंगेज करना चाहिए क्लासरूम के बाहर, मतलब जो रियल लाइफ सिचुएशंस हैं बच्चे की उससे हमें कनेक्ट करना चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर ए ऑप्शन रॉन्ग था, वो करेक्ट हो जाता है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है सेवेंटी नंबर पे। कोई डॉक्टर एक मरीज़ को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है, तो उन दवाइयों में डॉक्टर ने लिखा गुड़ खाइए, आंवला और हरे पत्तेदार सब्जियाँ खाइए। तो इसमें जो है उस मरीज़ को कौन सा रोग है ये आपको बताना है। यहाँ पर मरीज़ को कौन सा रोग है, इन सारी जो है सिंबल्स को देख के आप बताइए कि गुड़, आंवला और हरे पत्तेदार सब्जियाँ कब खाई जाती हैं। तो ये सारे हो जाते हैं एनीमिया के लक्षण। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है इसके लिए कि वो जो रोग है, वो जो रोगी है वो एनीमिया रोग से जो है ग्रसित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है सेवेंटी वन नंबर पे, निम्नलिखित समूहों में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके या ढंग दिए गए हैं। तो कौन सा ऐसा समूह है? तो फर्स्ट हो जाता है सेक कर, उबाल कर और बेल कर खाना। नेक्स्ट आ जाता है बेल कर जो है खाना जो है बनाया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर कि तल कर, भिगो कर और भून कर खाना, या सी ऑप्शन आ जाता है यहाँ पर सेक कर, तल कर और भून कर। तो ये खाना पकाने के तरीके हैं तीनों। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। रेगिस्तानी ओक से ये क्वेश्चन किया जा रहा है। रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है जिसमें जड़ें उस गहर उस गहराई तक ज़मीन में जाती हैं जब तक कि वो पानी तक ना पहुंचता है। तो जब उन जड़ों को जो है पानी मिल जाता है उस गहराई तक जड़ें उसकी जाती हैं पानी में, और इस पेड़ की जो जड़ें होती हैं वो गहराई तक इस पेड़ की ऊंचाई में, ऊंचाई से लगभग तीस गुनी ज़्यादा जो है होती हैं। तो उसकी जो गहराई होती है जड़ों की वो तीस गुना ज़्यादा उसकी ऊंचाई की होती है। तो यह पेड़ कहाँ पाया जाता है, ये क्वेश्चन आपसे किया जा रहा है। राजस्थानी ओक एक बहुत फेमस क्वेश्चन है यहाँ पर, जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है ये पेड़। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है इसके लिए। ये देखिए यहाँ पर राजस्थानी ओक ये जो है ट्री है यहाँ पे, इस तरह से ये ट्री होता है। इस ये जो है ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और इसकी जो जड़ें होती हैं वो तीस गुना ज़्यादा गहराई में होती हैं इसकी ऊंचाई की अपेक्षा, और इसकी जड़ें तब तक जो है ज़मीन के नीचे जाती हैं, गहराई में जाती हैं, जब तक कि उनको पानी नहीं मिल जाता। जब ये पानी मिल जाता है तो ये पानी जो है उनके तने में इकट्ठा हो जाता है और यहीं पर लोग जो है पाइप डालकर उस पानी से अपना जीवन यापन करते हैं। तो ये राजस्थानी ओक के बारे में था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है माउंट एवरेस्ट के बारे में। माउंट एवरेस्ट के बारे में सही कथन कौन सा है? तो माउंट एवरेस्ट आप जानते हैं कि नेपाल का एक भाग है और इसकी चोटी की ऊंचाई जो है वो 9800 मीटर होती है, 8900 मीटर है। तो 8900 मीटर जो है इसकी ऊंचाई है उसकी चोटी की। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसके लिए करेक्ट हो जाता है, 8900 मीटर्स। एग्जैक्ट जो ये ऊंचाई है वो eight eight four eight point eighty six metre की है, जिसको 8900 मीटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कांसा से। कांसा जो है ब्रांच जिसको कहते हैं, ये कौन सी दो धातुओं से मिलकर बना है? तो कांसा यहाँ पर कॉपर यानी कि तांबा और टिन से जो है मिलकर बना हुआ है। तांबा और टिन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाते हैं, copper and tin. C A option यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर, कुछ पक्षी हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं, तो वो कौन से पक्षी होते हैं? इन पक्षियों में नाम आ जाता है चील का। चील जो है हमसे चार गुना अधिक दूरी से देख सकता है, बाज का और गिद्ध का। तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है इसके लिए। इसमें आप देखिए चील जो है इसमें काली चील और ब्राह्मणी, खैरी चील ये सारी आती हैं, और बाज जो है एक शिकारी पक्षी होता है, आप जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि सालनी क्लास फिफ्थ में शिक्षार्थियों को पोषण पर आधारित प्रक्रिया से परिचित कराती है, उन्हें जो है क्या करना चाहिए इसके लिए। तो अगर आप पोषण टॉपिक पढ़ा रहे हैं प्राइमरी लेवल पर, तो उसके लिए सबसे बेस्ट जो है टीचिंग मेथड हो जाता है कि आप बच्चों से जो है उनके टिफ़िन बॉक्स से उस जो है टॉपिक को स्टार्ट करें, क्योंकि हर एक बच्चा जो है अलग तरह का जो है लंच लाया होगा, उसमें अलग तरह के खाद्य पदार्थ होंगे। तो इससे आप स्टार्ट कर सकते हैं कि किस जो है खाने में कौन सा पोषण होता है। तो यहाँ पर आप सी ऑप्शन सबसे करेक्ट मानेंगे कि शिक्षार्थियों से कहेंगे कि वह अपने अपने टिफ़िन बॉक्स को खोलें और उसके तत्वों का आप अवलोकन करेंगे, असेसमेंट करेंगे कि किस जो है लंच में, किस जो है पदार्थ में कौन सा पोषण तत्व पाया जा रहा है और उसके बाद उसकी जो है व्याख्या करेंगे, उसको एक्सप्लेन करेंगे बच्चों के सामने। तो सी ऑप्शन सबसे बेस्ट हो जाता है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर, जीव जंतुओं पर आधारित पाठ को पढ़ाने के बाद शीतल क्लास फोर्थ के स्टूडेंट से कहती है, चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन कराती है वहाँ पर। तो जीव जंतुओं को पहले जो है क्लास में पढ़ाया और उसके बाद टीचर ने एक जो है भ्रमण के लिए योजना तैयार की जिसमें वो चिड़ियाघर दिखाने वाली है बच्चे को। तो यह डैश में मदद करेगा। दैनिक समय सारणी पर चर्चा करने के लिए या कक्षा कक्षीय अधिगम को वास्तविक जीवन में की परिस्थितियों के साथ जोड़ने के लिए, या फिर सी ऑप्शन है यहाँ पर कि जीव जंतुओं को पालतू कैसे बनाया जाए इसके प्रति संवेदना विकसित करने के लिए, या डी ऑप्शन है यहाँ पर कि जीव जंतु संरक्षण के कौशल के विकास के लिए। तो यहाँ पर बी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है इसके लिए कि कक्षा कक्षीय अधिगम से वास्तविक जीवन, यानी कि जो बच्चों को पढ़ाया गया है उससे हम रियल लाइफ सिचुएशंस को, रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस बच्चे को देते हैं। जब चिड़ियाघर में बच्चों को ले जाया जाएगा तो आपने जो पढ़ाया है, जो टीचर के द्वारा पढ़ाया गया है, वो बच्चे जो है वहाँ पे कनेक्ट कर पाएंगे, कोरिलेट कर पाएंगे चिड़ियाघर के जीव जंतुओं से। तो यहाँ पर बी ऑप्शन के लिए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नीचे दिए गए पैराग्राफ पढ़िए जिसमें गांव के एक छात्र ने अपने घर के विषय में लिखा है। घर के विषय में छात्र के द्वारा लिखा गया है कि मैं गांव से आया हूँ, हमारे गांव में अत्यधिक वर्षा होती है। तो इसको आप मार्क करिएगा कि यहाँ पर अत्यधिक वर्षा होती है जहाँ वो रहता है। और हमारे घर धरती से लगभग 10 से 12 फीट जो है ऊंचे होते हैं, यानी कि 3 से 3.5 मीटर जो है ऊंचे होते हैं ये। और मजबूत बांस के बने खंभों से बने हुए घर होते हैं, बांस के खंभों से बने घर होते हैं यहाँ पर। और यह घर अंदर से भी लकड़ी के बने होते हैं। तो ये किस जगह के घरों की विशेषता होती है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाता है असम। असम में इस तरह से जो है घर बनाए जाते हैं। ये ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। यहाँ पर लगातार बारिश होती है, 10-12 फीट ऊंचाई पर घर बनते हैं और बांस से पूरे घर बनाए जाते हैं, लकड़ियों से इसकी जो है इंटीरियर को डिज़ाइन किया जाता है। तो ये देखिए आप, इस तरह से जो है असम के घर बनाए जाते हैं। यहाँ पर असम के जो घर होते हैं वो ऊंचाई पर बनते हैं, लकड़ियों से बांस से बने होते हैं और अंदर भी पूरा जो है लकड़ी से घर ये बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण की कक्षा में रूपात्मक आकलन का समुचित कार्य नहीं है? रूपात्मक आकलन का समुचित कार्य यहाँ पे कौन सा नहीं है?
कि प्रयोगात्मक क्रिया क्रियाकलापों को पूरा करना और उनका अवलोकन करना, तो ये जो है क्वालिटेटिव असेसमेंट का पार्ट हो जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर प्रयोगात्मक प्रारूप में चिन्हांकन वाले आरेखों, आरेख बनाना, तो ये भी जो है यहाँ पर रूपाक, रूपात्मक आकलन हो जाता है। इसके बाद सी है यहाँ पर कि जल प्रदूषण, जल की यहाँ पर बात हो गई, वहाँ पे मेजरमेंट की बात करेंगे हम। यहाँ पे जल प्रदूषण की हानियों के बारे में चर्चा करनी है, तो ये ऑप्शन यहाँ पे रॉन्ग चला जाता है और यही हमसे पूछा गया है कि कौन सा समुचित कार्य नहीं है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, निम्नलिखित पक्षियों में से कौन सा काफी हद तक अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है उल्लू। उल्लू जो है अपनी गर्दन को काफ़ी हद तक पीछे जो है घुमा लेता है। ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। तो ये काफ़ी हद तक जो घुमाता है वो 270 डिग्री तक उल्लू अपनी गर्दन को पीछे घुमा लेता है। उल्लू हमेशा रात में देख पाता है, तो रात में जो है चीज़ें कैसी दिखाई जाती हैं, ब्लैक एंड वाइट फॉर्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है ब्रेल लिपि से। ब्रेल लिपि के बारे में पूछा जा रहा है कि ये मोटे कागज़ के उभरे हुए बिंदु बनाए जाते हैं इस पर, यह लिपि किस पर आधारित है? तो ये जो लिपि है वो ब्रेल लिपि छह बिंदुओं पर आधारित होती है। ब्रेल लिपि जो है नेत्रहीन यानी कि जो विजुअल इम्पेयर्ड बच्चे हैं उनको पढ़ाया जाता है इससे, वो जो है इस पे टच करके जो है लिखना पढ़ना सीखते हैं। इसका आविष्कार सबसे पहले 1821 में किया गया था। नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक थे ये, जिसने लुइस ब्रेल को जो है, लुइस ब्रेल के द्वारा जो है इसका आविष्कार किया गया है। लुइस ब्रेल फ्रांसीसी लेखक थे और ये नेत्रहीन थे। लुइस ब्रेल ने 12 बिंदुओं के स्थान पर 6 बिंदुओं का प्रयोग किया उन्होंने, और इसके साथ 64 अक्षरों का प्रयोग किया है उन्होंने इस लिपि में। तो यहाँ पर आपने लुइस ब्रेल के बारे में जाना कि ब्रेल लिपि का उन्होंने कैसे आविष्कार किया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, हमारे देश के नीचे दिए गए किस भाग में खाने की चीज़ें जैसे टैपियोका, नारियल का उपयोग घर के आँगन में, नारियल को लोग अपने घर के आँगन में उगाते हैं। तो कौन सा ऐसा देश है, कौन सा ऐसा जो है क्षेत्र है हमारे देश में जो नारियल और टैपियोका जैसे पेड़ों को अपने घर के आँगन में उगाता है खाने की चीज़ें बनाने के लिए, और उन्हें इनसे बने खाने का स्वाद बहुत अच्छा भी लगता है। तो ये केरला हो जाता है। केरला क्षेत्र जो है वहाँ पर लोग टैपुका और टैपिका टैपियोका और नारियल जैसे पेड़ अपने घर में ही लगा लेते हैं। आप देखिए जाके जो है केरला में, तो केरला में जो है लोग जब नारियल के जहाँ पर खेत होते हैं, जैसे आप देखिए कि वहाँ पर बहुत सारे नारियल लगे हैं, उसी के आसपास ही उनके जो है घर होते हैं, आसपास ही घर होते हैं, आँगन में उनके जो है ये सारे पेड़ पाए जाते हैं और वो लोग जो है इन तेलों का प्रयोग अपने खाने की चीज़ों के लिए करते हैं, क्योंकि वहाँ के जो खाने होते हैं, खाने की जो चीज़ें हैं, उसमें आप देखिए अक्सर जो है आपको किसी भी तरह का ऑयल उसमें नहीं नज़र आता है, क्योंकि वो जो खाना होता है उनका वो ट्रैपिका और नारियल जैसे तेल से बना होता है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। ट्रैपिका का मतलब हो जाता है यहाँ पर साबूदाना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है, क्लास फिफ्थ में स्टूडेंट्स को जिज्ञासा जागृत करने के लिए, क्यूरियोसिटी जगाने के लिए बच्चों में सबसे प्रभावी कौन सा तरीका होगा? तो बच्चों में अगर हम गहन जांच परक क्वेश्चंस करते हैं और कल्पना परक प्रश्न पूछते हैं, यानी कि बच्चों को हम ऐसे क्वेश्चंस दें जिसमें वो क्रिटिकल थिंकिंग कर पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा सोच पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा इमेजिनेशन कर पाएँ, तो उनको जो है क्यूरियोसिटी होती है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है कि हरप्रीत अपने स्टूडेंट्स को एक सजेशन देती हैं कि पर्यावरण संरक्षण के लिए किस प्रकार एक व्यक्ति अपने सबसे अच्छे संभावित तरीके से अपना योगदान दे सकता है। तो उसमें सबसे बेहतरीन सुझाव क्या होगा? कार या स्कूटर जैसे आदि जैसे व्यक्तिगत वाहन ना रखें या फिर घर से बाहर अक्सर आने जाने से बचने बचे, या सी ऑप्शन है यहाँ पर कि व्यक्तिगत वाहन के इंजन को नियमित जाँच करें, या फिर डी ऑप्शन आ जाता है कि आने जाने के लिए सार्वजनिक साधनों का प्रयोग करने। तो पर्यावरण के लिए सबसे बेस्ट जो सजेशन होगा टीचर का वो हो, ये होगा कि यहाँ पर आने जाने के लिए मतलब ट्रांसपोर्टेशन के लिए आप गवर्नमेंट जो है व्हीकल्स का यूज़ करिए, जो सार्वजनिक साधन है उनका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करिए। डी ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, रश्मि को यह सिखाया जाता है कि वह प्रश्न पत्र बनाते समय निम्न चरणों को यानी कि क्रम में नहीं है जो उनका अनुपालन करे, तो इनको आपको क्रम में जो है व्यवस्थित करना है। फर्स्ट यहाँ पर सिखाया गया कि प्रश्न कैसे लिखना है, दूसरा रूपरेखा कैसे तैयार करनी है, तीसरा है कि प्रश्न पत्र का संपादन कैसा करना है और चौथा है ब्लूप्रिंट कैसे तैयार करना है। तो यहाँ पर इसका सही क्रम हो जाता है कि सबसे पहले उसे ये सिखाया जाएगा कि डिज़ाइन कैसे करना है, प्रश्न पत्र की रूपरेखा कैसे बनानी है। दूसरा यहाँ पे उसको सिखाया जाता है कि ब्लूप्रिंट कैसे तैयार करना है उसका, मतलब जिस कैसे जो है अरेंज करना है चीज़ों को। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर कि थर्ड नंबर पे उसको सिखाया जाता है कि प्रश्न कैसे लिखना है, प्रश्न लिखने के लिए आ गया, और उसके बाद प्रश्न पत्र का संपादन कैसे करना है। तो वन टू यानी कि यहाँ पर टू पहले आ जाएगा, उसके बाद फोर्थ आ जाएगा, टू फोर्थ वन और थ्री, यानी कि ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हाथियों से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा करेक्ट है?
तो यहाँ पर तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार दो क्विंटल दिखाया गया है, जबकि 200 ग्राम होता है 200 किलो होता है। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर कि वयस्क हाथी एक दिन में दो क्विंटल से भी अधिक पत्ते खाते हैं, तो ये भी जो है रॉन्ग हो जाता है यहाँ पर। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर कि हाथी आठ से दस घंटे सोते हैं, तो ये जो है ऑप्शन यहाँ पे दिखाया गया, सॉरी यहाँ पे जो है आपका आंसर होगा ऑप्शन ए का कि हाथी का वजन सामान्यतः दो क्विंटल का होता है, दो क्विंटल उनका भार होता है तीन महीने के हाथी के बच्चे का। तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। बाकी जो तीन ऑप्शन है वो यहाँ पे रॉन्ग है कि दो क्विंटल जो है पत्ते खाते हैं तो वो सिर्फ 200 किलोग्राम पत्ते जो है खा पाते हैं और आठ से दस घंटे सोते हैं, ये भी रॉन्ग हो जाता है। और हाथी अपना अत्यधिक भार होने के कारण बहुत आराम करना पसंद करते हैं, ये भी रॉन्ग हो जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए का कि तीन महीने के बच्चे का भार जो है दो क्विंटल का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, यदि एक महीने की बिजली ना हो तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा। ये जो क्वेश्चन है वो बच्चों को जो है सोचने के अलग-अलग तरीके से सोचने के लिए जो है मजबूर करता है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है यहाँ पर शिक्षार्थियों को कल्पना परक और चिंतन परक, यानी कि उनकी इमेजिनेशन पावर और क्रिटिकल थिंकिंग को जो है इंक्रीज करेगा, उसका डेवलपमेंट करता है। बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है बिहार राज्य के लिए। बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन शुरू करने का सबसे अच्छा समय कौन सा होता है? तो मधुमक्खी पालन के लिए फेमस है बिहार राज्य, और बिहार राज्य में ये जो मधुमक्खी पालन होता है वो अक्टूबर से लेकर दिसंबर महीने में किया जाता है। ये सबसे सुटेबल टाइम होता है मधुमक्खी पालन के लिए। लीची के पेड़ जो है मधुमक्खी को बहुत पसंद होते हैं, इसी इसी का रस लेकर जो है मधुमक्खी पालन से जो है शहद निकाला जाता है। ये लोग जो है शहद का जो है बिजनेस करते हैं। इसके लिए जो है मधुमक्खी पालन का पूरा बिजनेस किया जाता है, जिसमें एक बॉक्स होता है जिसमें चीनी का घोल रखा होता है, उसी में जो है शहद जो है बनाया जाता है। तो इसका सबसे सुटेबल टाइम होता है अक्टूबर से दिसंबर के लिए, और लीची के जो फूल हैं वो सबसे ज़्यादा खिलते हैं फरवरी में। तो यहाँ पर आपने मधुमक्खी पालन के बारे में जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है आपका रेलगाड़ी के बारे में। तो कोई रेलगाड़ी गांधी धाम से 16 जुलाई को 2014 को प्रातः पाँच बजकर पंद्रह मिनट से स्टेशन छोड़ती है। 18 जुलाई 2014 को वो चार बजकर पैंतालीस मिनट पर नागरकोइल स्टेशन पर पहुँचती है। तो रेलगाड़ी द्वारा चली गई जो दूरी है छब्बीस उनचास किलोमीटर है। इस रेलगाड़ी का औसत चाल क्या है? औसत चाल निकालने के लिए आप सबसे पहले जो है देखेंगे यहाँ पर कि कुल कितना समय लगा है, तो समय आपका हो गया, दूरी इतनी आपको बताई गई है। औसत चाल का फॉर्मूला हो जाता है दूरी बटे समय, तो आप इसको डिवाइड कर देंगे पचपन पॉइंट सेवेंटी सिक्स यानी कि छिहत्तर जो है आपका आंसर हो जाएगा। तो पचपन यानी कि छप्पन आप इसको लिख सकते हैं, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाए। यहाँ पे जब पॉइंट के बाद फाइव से ज़्यादा संख्या आती है तो यहाँ पे एक जो है राउंड ऑफ हो जाता है नंबर। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर खेजड़ी वृक्ष के बारे में क्वेश्चन। तो खेजड़ी वृक्ष की जो है कथ, सही कथन कथन आपको बताने हैं खेजड़ी वृक्ष के बारे में। ये मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है, तो ये पॉइंट यहाँ पे करेक्ट हो जाता है कि ये राजस्थान के क्षेत्रों में पाया जाता है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि इसमें अत्यधिक जल की आवश्यकता नहीं होती है, ये भी पॉइंट यहाँ पे करेक्ट हो जाता है, इसीलिए ये रेगिस्तान के इलाके में पाया जाता है। देन नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे आ जाता है कि यह छायादार वृक्ष होता है जिसकी छाया में बच्चे खेलते हैं, खेलना पसंद करते हैं, तो ये भी यहाँ पे करेक्ट हो जाता है। तीन पॉइंट यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट यहाँ पे है कि इसमें पतली पाइप लगा निकाल कर जल का जो है स्रोत होता है ये, तो ये ऑप्शंस के लिए रॉन्ग हो जाता है। ये ओक ट्री की विशेषता है यहाँ पर, जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। तो इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाता है हमारा ऑप्शन डी, जिसमें वन टू एंड थ्री जो है ऑप्शन करेक्ट हैं। इस तरह से जो है ये खेजड़ी वृक्ष का चित्र है, ये देखो पिक्चर है इसकी। इस तरह से जो है ये राजस्थान में खेजड़ी वृक्ष पाया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है यहाँ पर खेजड़ी वृक्ष जो है समी को ही हम खेजड़ी वृक्ष कहते हैं। समी पेड़ इस तरह से होता है, आप लोग देखते होंगे किसी के घर में भी होगा, और ये इसका फूल होता है, इसको जो है लोग पूजा के लिए भी यूज़ करते हैं। खेजड़ी वृक्ष की बहुत मान्यता होती है, इसको समी का पेड़ भी कहा जाता है। थैंक यू एवरीवन, ये सेशन आपका यहीं पे समाप्त होता है।